हेलो गाइस, gaadinama के इस ब्लॉग में आपका स्वागत है और आज मौजूद है bmw का C400GT, देश का सबसे महंगा और सबसे पावरफुल स्कूटर। जी हाँ, ये इसकी की है, जैसे कि आप देख रहे हो। यहाँ से चाबी इस तरीके से दिखती है, लेकिन इसका कोई काम दिखेगा नहीं, मुझे तो अभी तक नहीं दिखा है। फिर भी हम बात कर लेते हैं कि इसमें क्या कुछ खास देखने को मिल जाता है। सामने से दिखने में काफ़ी ज़्यादा काफ़ी ज़्यादा एग्रेसिव नज़र आ रहा है और ख़ास बात तो ये है कि ये स्कूटर ना प्रॉपर आपको वैसा वाला फील देगा जैसे ट्रांसफॉर्मर्स आपने मूवी देखी है ना, उस तरीके का वैसा ही कुछ ये फील देता हुआ नज़र आता है। फ्रंट में आपको टेलीस्कोपिक सस्पेंशन मिल जाते हैं और यहाँ पर ये डिस्क ब्रेक मिल जाते हैं। 15 इंच के फ्रंट वाले टायर मिलते हैं, एलॉय व्हील्स मिल जाते हैं, डबल डिस्क है, यानी कि यहाँ पर भी और यहाँ पर भी आपको डिस्क ब्रेक देखने को मिल जाते हैं, जो कि काफ़ी ज़्यादा बढ़िया है। हेडलाइट काफ़ी ज़्यादा प्यारी है और यहाँ से मैं आपको बता देता हूँ कि चाबी आपके पास 50 मीटर की दूरी पर रहेगी ना, तो यहाँ से पुश बटन ये दबा के इसे स्टार्ट कर सकते हैं। लॉक वॉक सब यहीं से होता है। लॉक यानी कि होल्ड करके आप इसे लॉक कर सकते हैं और सिंगल बटन दबा के आप इसे स्टार्ट कर सकते हैं। यहाँ पर इसकी ये लाइट जल गई है, जो कि काफ़ी ज़्यादा बढ़िया लग रही है और ये एरोडायनामिकली काफ़ी अच्छा इसे design किया गया है। यहाँ पर आप देख सकते हो ये इंडिकेटर है, सभी लाइट्स एलईडी हैं, चाहे आप ये देख लो ये देख लो। यहीं पर डीआरएल का काम होता है और यहीं पर आपको हाई बीम लो बीम भी देखने को मिल जाती है। ये जो वाइज़र है इसका बहुत बढ़िया रोल है इस स्कूटर के साथ, क्योंकि ये काफ़ी बढ़िया काम करता है। जैसे आप इसे चलाते हो तो आगे से कुछ अगर कीड़े वीड़े आ रहे होते हैं तो वो ऊपर से निकल जाते हैं और आपको काफ़ी बढ़िया काम करते हुए नज़र आते हैं। यहाँ पर आप देखोगे तो यहाँ पर 6.5 इंच का टीएफटी डिजिटल स्क्रीन देखने को मिल जाती है और यहाँ ये जो बटन है आप इससे इसे टॉगल करके कंट्रोल कर सकते हो। जैसे कि मैं आपको दिखा देता हूँ, ये यहाँ गए हम मेन्यू में और यहाँ आ जाता है। ये रोटरी कंट्रोल है, ठीक है, यानी कि इसे आप घुमा भी सकते हो और इसे लेफ्ट राइट ऐसे भी कर सकते हो। देख रहे हो, मैंने यहाँ से राइट को दबाया तो यहाँ पर अर्बन आ गया, नेविगेशन आ गया, मीडिया आ गया, टेलीफोन आ गया और ये सेटिंग आ गई। और सेटिंग में अगर आप यहाँ से ये मेन्यू से यहाँ नीचे जाओगे और फिर ये इसे घुमाओगे तो ये इस तरीके से सारे कंट्रोल्स के आप एक्सेस ले सकते हो। और यहाँ पर ये सारी चीज़ें देखने को मिल जाती हैं। माई व्हीकल में अगर आप आते हो तो यहाँ पर आपको ये व्हीकल से रिलेटेड चीज़ें देखने को मिल जाती हैं, जैसे कि आप देख रहे हो। और यहाँ पर आपको जर्नी वगैरह, रेंज वगैरह, स्पीड वगैरह, ये सारी चीज़ें देखने को मिल जाती हैं। और ख़ास बात यह है कि ये कुछ वैसा कंट्रोल है जैसा आपने bmw की एफ नाइन हंड्रेड आर में देखा होगा। और यहाँ पर ये हाई बीम, लो बीम, ये बेसिकली पासिंग स्विच है। यहाँ पर ये पासिंग स्विच देखने को मिल जाता है। ये यहाँ पर आपको हैजार्ड लाइट के बटन्स मिल जाते हैं, इंडिकेटर, और ये यहाँ पर हॉर्न। हॉर्न कैसा है सुना देता हूँ मैं ये।
तो बेसिकली ये ऐसा हॉर्न है। पहले मैं इसकी कीमतों की बात कर लेता हूँ। तो बेसिकली इस स्कूटर की अगर हम कीमत की बात करें ना तो दस लाख चालीस हज़ार रुपये का स्कूटर है। एक्स शोरूम दस लाख चालीस हज़ार रुपये, यानी कि ऑन रोड पड़ेगा ये लगभग ग्यारह सवा ग्यारह के आसपास। तो ये इसकी कीमत है। और जी टी यहाँ लिखा हुआ देखने को मिल जाता है। यहाँ पर ये फ्यूल टैंक है 12.8 लीटर का यहाँ पर आपको फ्यूल टैंक मिल जाता है। और ख़ास बात यह है कि यहाँ पर आपको ये छोटे छोटे दो स्टोरेज स्पेस मिल जाते हैं, ग्लव बॉक्स आप जिन्हें कह सकते हो। तो बेसिकली ग्लव बॉक्स आपको यहाँ पर मिल जाते हैं। इसके अलावा और यहाँ पर देखते हो तो यहाँ पर आपको दूसरे ग्लव बॉक्स देखने को मिल जाता है। और इसी में ही आपको यूएसबी पोर्ट देखने को मिल जाता है, यानी कि आप अपना फ़ोन वोन चार्ज करना चाहते हो तो वो आप कर सकते हो लॉन्ग रूट की राइड पर। और ख़ास बात यह है कि आप इसका ना फ्यूल टैंक भी ना तभी ओपन कर सकते हो जब आपका स्कूटर ये बंद हो। आप इसे इस तरीके से ओपन कर सकते हैं और ये इसी तरीके से खींच के आप इसे बंद भी कर सकते हैं। सीट्स देखोगे तो सीट्स काफ़ी चौड़ी है, यानी कि राइडर के लिए यहाँ पर बैक रेस्ट भी मिल जाता है जो कि काफ़ी ज़्यादा बढ़िया है। और पीछे वाले पिलियन राइडर के लिए यहाँ पर ग्रेब रेल्स मिल जाते हैं जो कि काफ़ी मजबूत है, काफ़ी स्ट्रॉन्ग और कंफर्टेबल सीट्स ये देखने को मिल जाती है। पीछे की तरफ आपको एलईडी टेल लाइट्स मिल जाती है जिनका design काफ़ी ज़्यादा बढ़िया है। और अगर आप टेल लाइट्स देखोगे तो ये एलईडी देखने को मिल जाती है। और यहाँ पर अगर आप देखते हो तो exhaust वगैरह देखने को मिल जाते हैं। यहाँ पर गैस चार्ज एब्जॉर्बर्स देखने को मिल जाते हैं और BMW flex case लिखा हुआ देखने को मिल रहा है। ये बेसिकली क्या है अभी मैं आपको बताऊंगा ही। पीछे की तरफ सिंगल डिस्क मिलता है, पीछे वाला टायर चौदह इंच का है, आगे वाला पंद्रह का था। और यहाँ पर C four hundred G T लिखा हुआ देखने को मिल जाता है। बेस्ट पार्ट तो ये है कि अगर आप इस स्कूटर को इस तरीके से देख रहे हो ना, ये सिंगल आपको ऐसे देखने को मिल जाता है, यानी कि आप पैर आगे की तरफ ऐसे भी रख के चला सकते हो, बाइक की तरह भी चला सकते हो, स्कूटर की तरह भी चला सकते हो। और जो पीछे बैठेगा उसके लिए भी यहाँ पर फुट रेस्ट इसी में ही देखने को मिल जाते हैं फुटबोर्ड पर। और अगर मैं इसका ये बूट स्पेस ओपन करूँ तो यहाँ से आप इसका सीट ओपन कर सकते हो। सीट जैसे ही ओपन करोगे तो यहाँ पर आपको हाइड्रोलिक स्ट्रट देखने को मिल जाता है। यहाँ आप हाफ फेस का हेलमेट रख सकते हो, इनफैक्ट फुल फेस का भी रख सकते हो। यहाँ पर आप छोटा सा हेलमेट वगैरह रखना चाहो तो वो रख सकते हो, अदरवाइज जो सामान रखना चाहो वो रख सकते हो। और ये फ्लेक्स केस है, आप इसे यहाँ से ओपन कर सकते हो, ये नीचे चला जाता है। ये जैसे नीचे चला जाता है आप यहाँ पर हेलमेट रख सकते हो। हालांकि ये पार्किंग, जब आप स्कूटर पार्क कर रहे होंगे ना तभी आप इसे ओपन कर सकते हो, क्योंकि यहाँ पर ये फ्लेक्स केस नीचे की तरफ आ जाता है। आप देख रहे हो ये किस तरीके से नीचे की तरफ आ गया है। और जब ये नीचे की तरफ ऐसे आ जाएगा, यानी कि ओपन रहेगा, तो यहाँ पर इस तरीके से लिखा हुआ आ जाएगा engine start not pause BMW flex case open, यानी कि engine स्टार्ट नहीं होगा जब तक फ्लेक्स केस ओपन रहेगा। तो जैसे ही आप इसे वापस लेकर जा रहे हैं तो इसे आप इस तरीके से ऊपर कर दें और इसे नीचे कर दें तो engine भी स्टार्ट हो जाएगा, क्योंकि वहाँ से वो मैसेज चला जाएगा। तो बेसिकली यही है स्कूटर की कहानी। और अगर आप देखोगे तो ये बेसिकली engine वगैरह ये सारी चीज़ें देखने को मिल जाती हैं। engine यहाँ पर लिखा तो हुआ है C four hundred G T, लेकिन 400 सीसी का engine ना मिलके इसमें आपको मिलता है साढ़े तीन सौ सीसी का engine. ये engine वाटर कूल्ड है और चौंतीस बी एच पी की पावर दे देता है और साथ ही 35 न्यूटन मीटर का टॉर्क जनरेट कर देता है। सीवीटी ट्रांसमिशन से इस स्कूटर का engine लेस है और इस स्कूटर को चलाते वक्त आपको काफ़ी ज़्यादा मज़ा आता है। चलिए एक बार स्कूटर की राइड ले लेते हैं और चलाकर भी देख लेते हैं कि किस तरीके से ये चलता हुआ दिखाई देता है। तो अब बात कर लेते हैं ये स्कूटर किन लोगों को खरीदना चाहिए। तो जैसा कि शुरुआत में मैंने आपको बताया कि इस स्कूटर की कीमत दस लाख चालीस हज़ार रुपये एक्स शोरूम है, यानी कि ग्यारह सवा ग्यारह लाख रुपए तक स्कूटर की कीमत जाती है ऑन रोड अगर आप देखते हो तो। ये बेसिकली उन लोगों के लिए खास रहेगा जो लोग लंबी दूरी की यात्रा पर जाना पसंद करते हैं और साथ ही टू व्हीलर्स के बहुत बड़े शौकीन हैं। हालांकि बाइक चला चला के महंगी महंगी बाइकों के साथ वो बोर हो गए हैं, तो इस स्कूटर का आनंद ले सकते हैं। ये स्कूटर अपनी पार्किंग में खड़ी कर सकते हैं। खासकर जो गर्ल्स होती है ना, जो एमडी, सीईओ या चेयरमैन वगैरह होते हैं बड़ी बड़ी कंपनियों के, तो उन्हें स्कूटर चलाने में बहुत मज़ा आता है। तो BMW ने बेसिकली ये स्कूटर उन लोगों के लिए ही बनाया है, क्योंकि वीकेंड पर थोड़ा बहुत चला लिया जाए, थोड़ा बहुत राइड वाइड कर लिया जाए और अपना चैन से रहा जाए। रोज़ाना तो आप इसे इस्तेमाल नहीं कर सकते, जैसा कि आपको पता ही है खाम खाम में रोज़ाना आप यानी कि होंडा एक्टिवा जुपिटर वगैरह ये जो देखते हैं ना, सिलेंडर वलेंडर रख लो भाई, दूध वूध लेने चले जाओ, सब्जी वब्जी लेने चले जाओ, तो इस स्कूटर के साथ ऐसा कभी मत करना, क्योंकि इतना महंगा स्कूटर है, कौन सब्जी लेने जाएगा, आप खुद ही नीचे कमेंट करके बताओ। वीडियो पसंद आया तो लाइक करें, शेयर करें और, और चैनल सब्सक्राइब करना ना भूलें। तब तक के लिए बाय दोस्तों।